नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूवर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, पहले आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को भी इसी तरीके की अपडेट्स मिलती रहें। और जो मित्र पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें। सबसे पहले बात कर लेते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की लखनऊ खंडपीठ में डबल बेंच में लगातार सुनवाई हो रही है। बीएड का पक्ष सुना, सुना जा चुका है, बीटीसी का पक्ष सुना जा चुका है और अब शिक्षा मित्रों का पक्ष सुना जा रहा है। यानी कि कुल मिलाकर के इस केस का ये ये जो है अंतिम चरण की सुनवाई वो जारी है। और कोर्ट नंबर एक में डेली लिस्ट में सात नंबर पर यह केस लगा हुआ है। लगभग साढ़े बारह बजे यह केस टेकअप हो सकता है और जो भी जानकारी होगी आज वो सब आपको दी जाएगी। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है PCS PRE 2019 की। लिखा है नहीं मिले योग्य अभ्यर्थी, तेरह नहीं केवल बारह गुना पास हो पाए अभ्यर्थी। लगभग 300 पदों के लिए ये विज्ञापन निकला था, साढ़े तीन सौ पदों के लिए। उसके बाद में पद लगभग एक सौ पैंसठ पद बढ़ गए और कुल पदों की संख्या पाँच सौ उनतीस हो गई। विद्यार्थी पाँच सौ उनतीस के मुकाबले केवल 6320 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया। यहाँ पर लिखा है PCS PRE में तेरह गुना भी नहीं हो सके सफल। न्यूनतम अर्हता अंक प्राप्त न कर पाने के कारण बदली स्थिति तीन सौ चौसठ पदों के लिए हुआ था विज्ञापन, बाद में एक सौ पैंसठ पद जुड़े। तो दोस्तों ऐसी लगातार सूचनाएँ मिल रही हैं कि उत्तर प्रदेश में जितनी भी भर्तियाँ हो रही हैं उनमें योग्य अभ्यर्थी ही नहीं मिल रहे हैं। यहाँ पर लिखा है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस 2019 की प्रारंभिक परीक्षा में बड़ा बदलाव करते हुए पदों की संख्या के मुकाबले तेरह गुना अभ्यर्थियों को सफल घोषित किए जाने का निर्णय लिया है। प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम इसी आधार पर जारी किया गया, लेकिन पदों की संख्या के मुकाबले केवल 12 गुना अभ्यर्थी ही उत्तीर्ण किए गए। हालाँकि यूपीपीएससी ने पीसीएस और एसीएफ आरएफओ के तीन सौ चौंसठ पदों के लिए भी विज्ञापन जारी किया था और इसमें पीसीएस के 309 पद शामिल थे, 300 पद सामान्य चयन और 9 पद विशेष चयन के साथ। इसके अलावा एसीएफ के दो और आरएफओ के तिरपन पद शामिल थे। प्रारंभिक परीक्षा के आयोजन के बाद आयोग को नायब तहसीलदार के एक सौ पैंसठ पदों का याचन मिल गया। पदों की संख्या बढ़कर के पाँच सौ उनतीस हो गई। प्रारंभिक परीक्षा में 6320 अभ्यर्थियों को सफल किया गया है, जो पदों की संख्या के मुकाबले 12 गुना ही है। आयोग के सचिव जगदीश के अनुसार बहुत से अभ्यर्थी अपनी अपनी श्रेणी में न्यूनतम अर्हता अंक भी हासिल नहीं कर सके हैं। इसी वजह से आ, संख्या के मुकाबले केवल तेरह गुना से भी कम अभ्यर्थी सफल हो सके हैं। तो ऐसा लगता है जो सामान्य पीसीएस है उसमें तो न्यूनतम कटऑफ विद्यार्थी पार कर गए होंगे, लेकिन जो स्पेशल पद होते हैं उनमें विद्यार्थी न्यूनतम कटऑफ पार नहीं कर पाए होंगे। एक बड़ा बदलाव हुआ है और जिसका लगातार विरोध हो रहा है और विरोध होना भी चाहिए।
जब PCS PRE का जो रिजल्ट जारी हुआ उसमें एक नोटिस उसके साथ में जारी हुई है और उस नोटिस में लिखा हुआ है, यह यहाँ पर उसकी मुख्य बातें हैं, उसे देख लीजिए कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने संघ लोक सेवा आयोग की तर्ज पर उत्तर कुंजी जारी किए जाने की प्रक्रिया में भी बड़ा बदलाव किया है। आयोग अब अंतिम चयन परिणाम के बाद संशोधित उत्तर कुंजी, आपकी जो संशोधित उत्तर कुंजी है और प्राप्तांक श्रेणीवार पदवार कटाव प्री परीक्षा का, ये अब नहीं बताया जाएगा। जब भर्ती पूरी हो जाएगी उसके बाद बताया जाएगा, पता नहीं कितने साल बाद बताया जाए। इससे पहले संशोधित उत्तर कुंजी प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम के साथ ही जारी कर दी जाती थी। हालाँकि इस बदलाव के बाद आयोग को कुछ राहत मिलेगी। पूर्व की व्यवस्था में प्री के रिजल्ट के साथ संशोधित उत्तर कुंजी जारी होने पर जो अभ्यर्थी उत्तर कुंजी से असंतुष्ट होते थे वे न्यायालय चले जाते थे। पिछली कई परीक्षाओं में लगातार यही हुआ, प्रश्नों का विवाद न्यायालय चला गया और इसकी वजह से पीसीएस परीक्षा का अंतिम चयन परिणाम जारी करने पर आयोग को काफी देरी हुई। इस बदलाव के बाद अब अंतिम चयन परिणाम आने तक अभ्यर्थी संशोधित उत्तर कुंजी नहीं देख सकेंगे और न ही प्रश्नों के विवाद का कोई मुद्दा उठेगा। अगर प्रश्नों को लेकर के कोई विवाद होगा भी तो अंतिम चयन परिणाम जारी होने के बाद आयोग से बाहर आ सकेगा। तो दोस्तों ये बहुत ही गलत बात है कि आ, आयोग कितने भी गलत प्रश्न बनाएगा और उस पर अब कभी चर्चा भी नहीं हो पाएगी, क्योंकि कोई विद्यार्थी कोर्ट तो जा नहीं सकता है और इन्होंने पता नहीं किन प्रश्नों को सही माना है, किन प्रश्नों को सही नहीं माना है और कितना कट ऑफ, कट ऑफ के बारे में भी इनको जानकारी देनी चाहिए कि आखिरकार सामान्य वर्ग की कट ऑफ कितनी गई है, ओबीसी की कट ऑफ कितनी गई है और एससी की कट ऑफ कितनी गई है। वैसे कट ऑफ के बारे में एक वीडियो बना चुका हूँ और कल मैंने बताया था कि विद्यार्थियों ने बताया है कि 89 सामान्य वर्ग की कट ऑफ है और ओबीसी की जो सिलेक्शन है वो छियासी प्रश्न तक हुआ है। लेकिन ये विद्यार्थियों ने बताया उसके अनुसार है और आयोग को कट ऑफ तो कम से कम बताना ही चाहिए और कम से कम दो या तीन हफ्तों में विद्यार्थियों को नंबर भी बताना चाहिए कि उन्होंने प्री परीक्षा में कितने नंबर प्राप्त किए हैं। एक और सूचना है, एसीएफ आरएफओ मेंस के प्रवेश पत्र जारी और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी मुख्य परीक्षा 2018 के अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र जारी कर दिए हैं। परीक्षा 23 फरवरी से 6 मार्च तक लखनऊ में आयोजित की जाएगी। परीक्षा केंद्र लोक सेवा आयोग कैंप कार्यालय सेक्टर डी अलीगंज में बनाया गया है। तो देख लीजिए आप लोग और अपना अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद में अगली सूचना है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की। LT GRADE लिखा है, रिजल्ट के साथ नियुक्ति भी फंसी, धरना आज। LT GRADE शिक्षक भर्ती के तहत दो सबसे प्रमुख विषयों हिंदी और सामाजिक विज्ञान विषय का रिजल्ट फंसा हुआ है। वहीं तेरह विषयों के चयनित अभ्यर्थियों को अब तक नियुक्ति नहीं मिल सकी है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की कार्यप्रणाली से भड़के अभ्यर्थी मंगलवार से इस मुद्दे पर आंदोलन करने जा रही है। अभ्यर्थियों की ओर से रिजल्ट के लिए मुख्यमंत्री और राज्यपाल को ट्वीट किए जाने का सिलसिला भी सोमवार को भी जारी रहा। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के तहत पंद्रह विषयों में से दस हजार सात सौ पदों पर भर्ती होनी है। परीक्षा के आयोजन को डेढ़ साल बीत चुके हैं और किसी भी पद पर नियुक्ति नहीं हुई है। हिंदी और सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट के लिए अब प्रदेश भर के अभ्यर्थी एकजुट हो रहे हैं। अभ्यर्थियों की ओर से मुख्यमंत्री और राज्यपाल को हजारों ट्वीट करके रिजल्ट जारी किए जाने और चयनितों को नियुक्ति दिए जाने की मांग की गई है। लगातार दूसरे दिन सोमवार को भी बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों ने ट्वीट किए। तो एलटी ग्रेड के जो दो विषयों के परिणाम के लिए आज भी एक प्रयागराज में विशाल धरना प्रदर्शन होने जा रहा है। बहुत दूर दूर जिलों के विद्यार्थी प्रयागराज पहुँच चुके हैं। महोबा, सहारनपुर, मुरादाबाद के विद्यार्थी आए हैं और इसलिए जो प्रयागराज के विद्यार्थी हैं उनको भी आज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पहुँचना चाहिए। इसके बाद में अगली सूचना है, असिस्टेंट प्रोफेसर के उनतालीस सौ पदों पर भर्ती फंसी। ऐसी कौन सी भर्ती है उत्तर प्रदेश में जो फंसी ना हो? और लिखा प्रदर्शन, उच्च शिक्षा निदेशालय में अभ्यर्थियों ने सौंपा ज्ञापन। प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के उनतालीस सौ पद खाली हैं, लेकिन इन पदों के लिए भर्ती कब शुरू होगी इस पर असमंजस बना हुआ है। उच्च शिक्षा निदेशालय की ओर से पदों के सत्यापन की प्रक्रिया की पूरी की जा चुकी है, पदों की सूची शासन को भेजी जा चुकी है, लेकिन यह तय नहीं हो पा रहा कि इस भर्ती का जिम्मा किसे मिलेगा। भर्ती शुरू किए जाने की मांग को लेकर के अभ्यर्थियों ने सोमवार को उच्च शिक्षा निदेशालय में धरना प्रदर्शन किया और उच्च शिक्षा निदेशक को विज्ञापन ज्ञापन भी सौंपा। अब तक उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ही असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती करवाता रहा है, लेकिन इस बार हालात कुछ अलग हैं। दरअसल सरकार ने नए आयोग के गठन का निर्णय लिया है, जिसमें उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को भी मर्ज किया जा रहा है। नए आयोग के गठन की प्रक्रिया तो शुरू हो गई है, लेकिन इसमें अंतिम रूप देने में वक्त लग सकता है। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती का जिम्मा नए आयोग को सौंपा जाए या नए आयोग का गठन होने तक उच्चतर शिक्षा आयोग को भर्ती की जिम्मेदारी दी जाए, इस पर उहापोह की स्थिति नहीं बनी हुई। कोई उहापोह नहीं है और आएगी नए आयोग से ही। और उत्तर प्रदेश में जितनी भी भर्तियाँ हैं, सभी भर्तियों को नियमावली के बहाने से या किसी और बहाने से सब भर्तियों को रोक दिया गया है। जो भर्ती कंटिन्यू चल रही थी उसको भी रोक दिया गया है और जो भर्ती आने वाली थी उसको भी रोक दिया गया है। आपको बता दूँ कि अगर आपको मालूम हो कि जो दरोगा भर्ती है उसमें स्केलिंग का मुद्दा था और ये कहा गया कि जो नियमावली है उसमें बदलाव किया जाएगा, शासन से अनुमति ली जाएगी, सुप्रीम कोर्ट में मामला लंबित है पुराना वाला, इस वजह से जब नियमावली में संशोधन हो जाएगा स्केलिंग की, उसके बाद में ही दरोगा भर्ती का विज्ञापन आएगा। इसी तरीके का आपको मालूम है कि उनहत्तर हज़ार चार शिक्षक भर्ती में साठ पैंसठ चालीस पैंतालीस को जानबूझ के सरकार ने विवाद किया और वो भर्ती भी रुक गई। एलटी ग्रेड के दो विषयों का परिणाम रोक दिया, रोक दिया हिंदी और सामाजिक विज्ञान का, जिससे बाकी तेरह विषयों का जो, जो चयनित छात्र हैं उनकी ज्वाइनिंग नहीं हो पा रही है। इसी तरीके से यूपी ट्रिपल एस सी की भर्तियों को भी, नई भर्तियों को रोक दिया गया है और कहा गया है कि ये जो भर्तियाँ हैं इनके लिए नए प्रारूप पर अधियाचन भेजना होगा। प्रारूप में बदलाव किया गया है, इसलिए नई भर्तियाँ अभी नहीं आएँगी। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती, जूनियर हाई स्कूलों में भर्ती के बारे में जो समाचार में आता रहा उनको भी इसलिए रोक दिया गया कि, कि मार्च के महीने में यानी कि अगले महीने में नए आयोग का गठन हो जाएगा और उसी आयोग के द्वारा जूनियर की, बेसिक की और उच्चतर की जो है भर्तियाँ होंगी। लेकिन मार्च में गठन नहीं हो पाएगा, हंड्रेड परसेंट नोट करके लिख लिख लीजिए, कम से कम छः महीने लग जाएंगे अगर नए आयोग से गठन होगा, चाहे वो टीजीटी की भर्ती हो, चाहे वो पीजीटी की भर्ती हो, चाहे वो उच्चतर की हो, चाहे वो जूनियर की हो। आपको मालूम होगा कि जो टीजीटी पीजीटी की भर्ती है उसको भी उत्तर प्रदेश की सरकार ने रोक दिया है और ये कहा कि ये भर्ती भी अब नए आयोग से होगी। इसके बाद में अगली सूचना है कि दिल्ली से इस समय बहुत सारी भर्तियां निकल रही हैं और ये भर्ती है हाई कोर्ट से। लिखा है कि जुडियल असिस्टेंट की भर्ती निकली है, ग्रुप सी की भर्ती है, टोटल पदों की संख्या 132 है। 19 फरवरी यहाँ पर लिखा हुआ है कि 19 फरवरी से आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यानी कल से। और इसकी जो लास्ट डेट है वो भी देख लीजिए, तेरह ग्यारह मार्च इसकी लास्ट डेट है। ग्यारह मार्च तक आप 19 से 11 आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट देख लीजिए 18 से 27, कम से कम 18 और ज़्यादा से ज़्यादा 27। अगर हम लोग योग्यता की बात तो यहाँ पर योग्यता केवल ग्रेजुएशन लिखा हुआ, graduation from recognised university and having typing speed of not less than 35 words per minute on computer. तो पैंतीस शब्द प्रति मिनट की टाइपिंग मांगी गई है और ग्रेजुएशन की डिग्री मांगी गई है, इसके अलावा कुछ भी नहीं मांगा गया है। प्री मेंस और इंटरव्यू होगा इस भर्ती में, तो आप लोग इस अगर चाहें तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद में एक और भर्ती है, दिल्ली की ही है, लिखा है एम्स दिल्ली में 430 पदों पर सीधी नियुक्तियां होंगी, पढ़े आवेदन योग्यता और चयन से जुड़ी 10 बातें। तो यहाँ एम्स से जो भर्ती निकली है ये टेक्निकल की है और यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ से जो भर्तियां निकली हुई हैं अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान से, वो भर्तियां टेक्निकल हैं, साइंटिस्ट साइंटिस्ट की हैं, स्टोर कीपर की हैं, टेक्नीशियन की हैं, स्टेनोग्राफर की हैं, प्रोग्रामर की हैं, फार्मासिस्ट की हैं। तो पदों की संख्या मैं बता ही चुका हूँ, लगभग साल चार सौ तीस पद हैं, आप लोग देख लीजिए। और इसकी जो लास्ट डेट है वो 12 मार्च है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग योग्यता यहाँ पे मांगी गई है। अगर आप लोग ये योग्यता रखते हैं, ये कोर्स आपने किया है तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करते हैं। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।